Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर हाजिर हूँ today current affairs GK MCQs. आज 13 मई 2020 वार बुधवार के Current Affairs की हम बात करते हैं। साथियों, आज का Current Affairs शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की। लास्ट डे जो हमने क्वेश्चन पूछा था उसके आंसर की हम बात करते हैं। लास्ट डे हमने क्वेश्चन पूछा था, भारत में किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना की जाएगी? Option A Noida Uttar Pradesh, option B Jaipur Rajasthan, option C Gandhinagar Gujarat और ऑप्शन डी नासिक महाराष्ट्र। साथियों, हमने कहा था कि हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर आपको Comment box में देना है। हमें अफसोस होता है कि आप लोग हमारा वीडियो कंप्लीट नहीं देखते। साथियों, एक बार कंटेंट देखिए, उसके बाद डिसाइड कीजिए कंटेंट अच्छा है या बुरा, अच्छा है या बुरा है, जैसा भी है आप कमेंट कीजिए, क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर दीजिए। और डेली हमारा लाइव सवा पाँच बजे मॉर्निंग में चलता है, तो उस समय आप चैट बॉक्स में आकर भी अपने कमेंट कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। साथियों, तो बात की जाए जो हमारा कल का क्वेश्चन था कि अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना भारत में कहाँ पर की जाएगी, तो भारत सरकार ने गुजरात राज्य के गांधीनगर में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना करने की घोषणा की है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, गांधीनगर गुजरात। प्राधिकरण भारत में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्रों में वित्तीय बाजारों को विनियमित करेगा। और वर्तमान समय की बात की जाए तो वर्तमान समय में प्राधिकरण के नियामकों में आरबीआई, सेबी, पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण आईआरडीएआई शामिल है। साथियों, गुजरात जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गृह राज्य है। आपका गुजरात में गांधीनगर की बात की जाए तो गांधीनगर में अक्षरधाम मंदिर प्रसिद्ध है और इन्हीं सभी के बीच अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना भी की जाएगी गांधीनगर में। तो option C right answer, Gandhinagar Gujarat. साथियों, किसी भी इंसान की इच्छा शक्ति, किसी भी इंसान की इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प उसे भिखारी से राजा बना सकती है। तो इसी इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प और राजा बनने की ओर अग्रसर होते हुए शुरू करते हैं हम आज का Current Affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, इंटरनेशनल नर्स डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 मई को, ऑप्शन बी 11 मई को, ऑप्शन सी 12 मई को और ऑप्शन डी 13 मई को। साथियों, दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस यानी कि इंटरनेशनल नर्स डे कब मनाया जाता है? 12 मई को। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 12 मई को। बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की, तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है।
अभी हम बात करेंगे कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौन है, इनके बारे में भी हम बात करेंगे। और इस बार इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट I N C dot C H पर nursing the world to health को वर्ष 2020 के लिए अपनी थीम प्रकाशित किया है, जो कोविड उन्नीस महामारी से संबंधित है। यानी कि इस वर्ष, वर्ष 2020 में जो नर्स डे है उसकी थीम क्या है, nursing the world to health. और इससे पहले बात की जाए, इससे पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने वर्ष 2020 को नर्स और मिडवाइफ के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है। यानी कि W H O, world health organisation, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वर्ष 2020 को नर्स और मिडवाइफ के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है, क्योंकि कोविड उन्नीस महामारी के कारण, कोरोना वायरस महामारी के कारण नर्सेस का बहुत ज़्यादा योगदान है, मिडवाइफ्स का बहुत ज़्यादा योगदान है इसको लेकर। साथियों बात करते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल की। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद द लैंप के नाम से भी जाना जाता है और फ्लोरेंस नाइटिंगेल को मॉडर्न नर्सिंग का जनक कहा जाता है। वह एक ब्रिटिश समाज सुधारक और सांख्यिकीविद थी। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने नर्सिंग शिक्षा को औपचारिक बनाने के लिए लंदन के सेंट थॉमस अस्पताल में वर्ष 1860 में नाइटिंगेल स्कूल ऑफ नर्सिंग की स्थापना की थी। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को वर्ष 1907 में ऑर्डर ऑफ मेरिट सम्मान से नवाजा गया, जिसे पाने वाली वह पहली महिला थी जिनको इस सम्मान से नवाजा गया था। तो ये थी फ्लोरेंस नाइटिंगेल, जिनके रेस्पेक्ट में, जिनके सम्मान में नर्सेस डे मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय नर्सेस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, किस राज्य की सरकार ने देश में अपनी तरह की पहली एफआईआर आपके द्वार योजना का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए राजस्थान सरकार, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश सरकार, ऑप्शन सी कर्नाटक सरकार, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश सरकार। साथियों हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने मध्य प्रदेश के भोपाल में एफआईआर आपके द्वार योजना का शुभारंभ किया है। Option B right answer, Madhya Pradesh सरकार ने देश में अपनी तरह की पहली एफआईआर आपके द्वार योजना का शुभारंभ किया है। बात करते हैं एफआईआर आपके द्वार योजना की, और उससे पहले बात करें कि मध्य प्रदेश जो राज्य है उसके मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और राज्यपाल कौन है? लालजी टंडन। और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। तो साथियों बात करते हैं एफआईआर आपके द्वार योजना है क्या आखिरकार।
साथियों, कोरोना वायरस महामारी चल रही है, इस वजह से नई नई योजनाएं, नए नए हेल्पलाइन, नई नई प्लेटफॉर्म निकल कर आ रहे हैं। तो साथियों वीडियो पूरा देखें क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बन रहे हैं। एफआईआर आपके द्वार योजना की बात की जाए तो एफआईआर आपके द्वार योजना को 11 मंडल मुख्यालयों के 23 पुलिस स्टेशनों में पायलट प्रोजेक्ट यानी पायलट परियोजना के तौर पर शुरू किया गया है, जिसमें एक शहरी और एक ग्रामीण पुलिस स्टेशन शामिल है। इस योजना के लिए डायल हंड्रेड वाहन ने एफआईआर दर्ज करने के लिए हेड कांस्टेबलों को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके जरिए सामान्य शिकायतों के लिए एफआईआर मौके पर ही दर्ज की जाएगी, जबकि गंभीर शिकायतों के मामले में वरिष्ठ अधिकारियों से परामर्श मांगा जाएगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने इस अवसर पर, यानी कौन से अवसर पर, जब एफआईआर आपके द्वारा योजना का शुभारंभ किया, इस अवसर पर एम्बुलेंस, पुलिस और अग्निशमन सेवाओं की तत्काल उपलब्धता की सुविधा के लिए हेल्पलाइन नंबर डायल 112 जारी किया है, 112 जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, भारत की किस कार निर्माता कंपनी ने एंड टू एंड ऑनलाइन वाहन स्वामित्व समाधान उपलब्ध कराने हेतु ओवन ऑनलाइन नामक एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? Option A Tata Motors, option B Maruti Suzuki Limited, option C Ashok Leyland और option D Mahindra and Mahindra. साथियों, अभी हाल ही में मार वाहन निर्माता कंपनी यानी कि कार निर्माता कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने ओवन ऑनलाइन नामक एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। Oven online platform Mahindra and Mahindra ने अपने ग्राहकों को वाहन की डिलीवरी का चयन में पारदर्शी, निर्बाध और संपर्क रहित अनुभव प्रदान करने के लिए लॉन्च किया है, यानी कि ओवन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। तो सही उत्तर option D Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra की बात की जाए तो महिंद्रा एंड महिंद्रा के सी किसने बनाई थी? आनंद महिंद्रा ने। और महिंद्रा एंड महिंद्रा के वर्तमान में प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन है? पवन गोयनका। बात करते हैं ओवन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है क्या। ओवन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो oven online platform Mahindra and Mahindra ने अपने ग्राहकों को वाहन की डिलीवरी का चयन में पारदर्शी, निर्बाध और संपर्क रहित अनुभव प्रदान करने के लिए लॉन्च किया है। कंपनी इस ऑनलाइन वाहन स्वामित्व समाधान के माध्यम से अपने ग्राहकों को फाइनेंस, बीमा, विनिमय, एसेसरीज और महिंद्रा वाहन की खरीद करने में सक्षम बनाती है। यह जो प्लेटफॉर्म है ओवन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए कोई भी ग्राहक बिना अपने घरों से बाहर निकले केवल चंद क्लिकों करके चार चर, सरल चरणों से किसी भी महिंद्रा वाहन का मालिक बन सकता है। कंपनी के पैन इंडिया नेटवर्क को बैक एंड तकनीक और प्रक्रिया को एकजुट करके इस प्लेटफॉर्म के साथ जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, पूर्व लोकसभा सांसद और जनता दल एस के वरिष्ठ नेता राजा रंगप्पा नाइक का निधन हो गया है।
वह किस राज्य के लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित हुए थे? Option A Karnataka, option B Bihar, option C Kerala, option D Tamil Nadu. साथियों, राजा रंगप्पा नाइक लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र यानी कि कर्नाटक के राज्य के निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित हुए थे। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है कर्नाटक। वह उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा के लिए चुने गए थे और उन्होंने संसद में कर्नाटक राज्य की रायचूर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, निम्न में से किस देश ने आठ मई को एक सौ उनसठवीं जयंती पूरी करने वाले प्रसिद्ध भारतीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर को श्रद्धांजलि देने के लिए तेल अवीव की एक सड़क का नाम उनके नाम पर रखने का फैसला किया है? Option A Australia, option B America, option C Israel और ऑप्शन डी जापान। साथियों, आठ मई को एक सौ उनसठवीं जयंती मनाई गई थी प्रसिद्ध भारतीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर की। इस अवसर पर इजराइल जो देश है, इजराइल देश ने तेल अवीव की एक सड़क का नाम उनके नाम पर रखा है, जिसका नाम रखा है टैगोर, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर है इजराइल ने। इजराइल ने रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर इसका नाम दिया टैगोर स्ट्रीट। किसका नाम? तेल अवीव की एक सड़क का नाम टैगोर स्ट्रीट दिया है। इजराइल की बात की जाए तो इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। और इजराइल की मुद्रा क्या है? इजराइल सेकेल। और साथियों, क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी। बात करते हैं कवि रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में, तो भारतीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको कि रविंद्रनाथ ठाकुर के नाम से भी जानते हैं और इन्हें गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म सात मई अठारह सौ इकसठ को हुआ और इनकी मृत्यु सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस को हुई। रविंद्रनाथ टैगोर प्रसिद्ध कवि, उपन्यासकार और चित्रकार थे। रविंद्रनाथ टैगोर एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति हैं, जिन्होंने सॉरी जिन्हें अपने उपन्यास गीतांजलि के लिए उन्नीस सौ तेरह में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित हुए थे और वो पहले भारतीय थे। वो एकमात्र ऐसे कवि हैं जिनकी दो रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान बनी, एक भारत का राष्ट्रगान, दूसरा बांग्ला देश का राष्ट्रगान। भारत का राष्ट्रगान क्या था? राष्ट्रगान जनगणमन, और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला गुरुदेव की रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छः, केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किस विश्वविद्यालय की हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए जोधपुर केंद्रीय विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी दिल्ली विश्वविद्यालय और ऑप्शन डी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। साथियों, केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय की वेबसाइट हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय। इस हेल्पलाइन भरोसा के बारे में बात की जाए तो हेल्पलाइन भरोसा हेल्पलाइन सेवा कोविड 19 महामारी संकट के दौरान छात्र समुदाय को होने वाली परेशानियों को दूर करने के उद्देश्य से शुरू की गई है। इस हेल्पलाइन के माध्यम से ओडिशा के सभी विश्वविद्यालयों के छात्रों को संज्ञानात्मक, भावनात्मक पुनर्वास सेवाएं प्रदान करना है। हेल्पलाइन सेवा भरोसा के अंतर्गत कोविड 19 महामारी के मद्देनजर ओडिशा के सभी विश्वविद्यालय के छात्रों की चिंताओं को संबोधित किया जाएगा। और इस अनावरण कार्यक्रम के दौरान एचआरडी मंत्री ने छात्र समुदायों की चिंताओं को दूर करने के लिए देश भर के केंद्रीय और राज्य विश्वविद्यालयों और अन्य उच्च शिक्षण संस्थानों से भी भरोसा पहल को अपनाने का आग्रह किया है। साथ ही ओडिशा राज्य की बात की जाए तो ओडिशा राज्य के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और उनके राज्यपाल है गणेशी लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, निम्नलिखित में से किसे नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है? Option A Indu Shekhar Chaturvedi, option B Inderjit Singh, option C Alok Kumar Vashisht, option D Surendra Gujral. तो नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव के पद पर किसे चुना गया? इंदु शेखर चतुर्वेदी को। ऑप्शन ए राइट आंसर है इंदु शेखर चतुर्वेदी, जो कि आनंद कुमार का स्थान लेंगे। आनंद कुमार जिन्हें संस्कृति मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करते हैं इंदु शेखर चतुर्वेदी की, तो इंदु शेखर चतुर्वेदी उन्नीस सौ सत्तासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं, जो झारखंड कैडर से हैं। यहाँ आने से पहले वह झारखंड सरकार के पर्यावरण और वन मंत्रालय के जलवायु परिवर्तन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव और जलवायु परिवर्तन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव के रूप में भी कार्यरत सॉरी कार्य कर चुके हैं। नवीन एवं नवीकरणीय जो है विभाग है उसके राज्य मंत्री कौन है? राजकुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्नलिखित में से किसकी लैब रिसर्च सेंटर इमारत आरसीआई ने अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर ध्रुव नामक एक स्वचालित व संपर्क रहित कैबिनेट विकसित किया है? Option A DRDO, option B ISRO, option C BARC और ऑप्शन डी एनटीपीसी। तो साथियों अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर ध्रुव किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने, यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने। इसके अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली। बात करते हैं अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर ड्रोव्स की, तो अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर ड्रोव्स इसे mobile phone, iPod, laptop, currency note, cheque, चालान, पासबुक, पेपर, लिफाफे आदि को सैनिटाइज करने के लिए डिजाइन किया गया है।
ड्रोस कैबिनेट का संपर्क रहित संचालन किया जाएगा, जो वायरस के प्रसार को रोकने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें एक सेंसर स्विच तथा दराज को खोलने और बंद करने की सुविधा इसके संचालन को स्वचालित और संपर्क रहित बनाती है। और यह कैबिनेट अंदर रखी गई वस्तुओं को यूवीसी का 360 डिग्री एक्सपोजर प्रदान करता है। इसकी एक बार जब सैनिटेशन प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद यह सिस्टम स्लिप मोड में चला जाता है, इसलिए ऑपरेटर को इस डिवाइस के पास इंतजार करने या खड़े होने की आवश्यकता नहीं होती है। यह थी ड्रोस यानी कि ultraviolet sanitiser machine. Next question संख्या 9, निम्न में से किस देश ने ऑनलाइन नेशंस कप शतरंज का खिताब जीता है? Option A Japan, option B America, option C रूस, ऑप्शन डी चीन। साथियों, कोरोना वायरस महामारी चल रही है। कोरोना वायरस महामारी के चलते चीन ने कोरोना वायरस महामारी के चलते चीन ने दुनिया के भर में लगे लॉकडाउन के बीच पहली बार आयोजित FIDE chess dot com online nations cup शतरंज जीत लिया है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है चीन। इसमें छह टीम थी और छह टीम में भारत को कौन सा स्थान मिला? पांचवा स्थान। चीन ने राउंड रॉबिन दौर में शानदार प्रदर्शन किया और फिर सुपर फाइनल में अमेरिका को दो दो का ड्रा खेला, जो उस खिताब दिलाने के लिए काफ़ी था। अमेरिका को दूसरा स्थान मिला, यूरोप को तीसरा, रूस को चौथा, भारत को पांचवा और शेष विश्व टीम को छठा स्थान मिला था। नेक्स्ट और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी द्वारा विकसित प्रथम स्वदेशी कोरोना वायरस टेस्ट किट कवच का नाम क्या है? साथियों, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने अभी हाल ही में एक टेस्ट किट विकसित की है, जो कि प्रथम स्वदेशी कोरोना वायरस टेस्ट किट है और उसका नाम दिया है एलिसा। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है एलिसा। साथियों, यह स्वदेशी रूप से एंटीबॉडी डिटेक्शन किट है। यह किट ढाई घंटे के एक ही रन में 90 नमूनों का परीक्षण करने में सक्षम है। यह antibody test kit SARS CoV two संक्रमण के संपर्क में आने वाली आबादी के अनुपात की निगरानी में मदद करने के अलावा कोविड उन्नीस का मुकाबला करने में भी मददगार साबित होगी। और इसके अलावा आईसीएमआर ने एलिसा टेस्टिंग किट का बड़े पैमाने पर उत्पादन करने के लिए जायडस कैडिला के साथ एक करार भी किया है। साथियों, बात करते हैं एनआईवी के बारे में। एनआईवी क्या है? तो एनआईवी है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, जो कहाँ पर स्थित है? पुणे में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी एक विषाणु विज्ञान अनुसंधान संस्थान है, जिसे पूर्व में वायरस रिसर्च सेंटर के रूप में जाना जाता था। और यह रिसर्च सेंटर इन्फ्लुएंजा, जापानी एनसेफलाइटिस, रोटा, खसरा, हेपेटाइटिस और कोरोना वायरस के लिए राष्ट्रीय निगरानी केंद्र भी है।
बात की जाए एलिसा टेस्ट की, एलिसा टेस्ट किट है क्या? तो एलिसा का पूरा नाम है enzyme linked immunoassay, enzyme linked immunoassay. ELISA Bharat में तैयार की गई पहली स्वदेशी एंटीबॉडी परीक्षण किट है, जिसे हाल ही में कोविड उन्नीस का मुकाबला करने के लिए विकसित किया गया है, जारी किया गया है। यह पहली एंटी सार्स कोव टू मानव आईजीजी टेस्टिंग किट है, जिसे कोविड उन्नीस के एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए विकसित किया गया है। यानी कि कोरोना वायरस महामारी ने बहुत सारे क्वेश्चन बना दिए, तो वीडियो पूरा देखें, सब कुछ सुने। इसमें एक रक्त परीक्षण किया जाता है जिससे रक्त में एंटीबॉडी का पता लगाता है, जिससे ये पता लगाया जा सके कि कोई व्यक्ति कोविड उन्नीस संक्रमण से संक्रमित हुआ था अथवा नहीं। तो ये थी एलिसा किट, जो कि भारत में तैयार की गई है, पहली स्वदेशी किट है। तो ये था आज का हमारा Current Affairs GK। अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की, जिसका आंसर आपको Comment box में देना है। साथियों, आज का हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस उपलब्धि पर प्रत्येक वर्ष ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी कि नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है? ऑप्शन ए आर्यभट्ट उपग्रह प्रक्षेपण, ऑप्शन बी पोखरण परमाणु परीक्षण, ऑप्शन सी पृथ्वी मिसाइल का असफल परीक्षण और ऑप्शन डी डीआरडीओ की स्थापना। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको Comment box में देना है या सवा पाँच बजे मॉर्निंग लाइव आइए, मेरे साथ लाइव रहिए और इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए और वीडियो कंप्लीट देखिए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट जरूर करें, अच्छा बुरा जैसा भी कमेंट है। वीडियो का PDF Download करें, PDF Download करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और साथियों, हमारे YouTube चैनल UV Competitions को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much, धन्यवाद। स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपको शुभ दिन।